परम्पुज्य सत्रमित्रा नंदगीरी जी महराज अम्दवाद नी मुलाकाते आवया छे। प्रवस्चन पन आपिवत्व या डॉक्टर सुरेश भाई पतेल शी जिगनेश भाई पतेल अने शी राकेश भाई पतेल सहित तम महानुबाव उपस्तित रहाता। दिगनेश भाई पतेल शी जी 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 राकेश भाई पतेल सहित श्कूल ना ट्रस्टी गण सहित अनेक लोकोई कि महाराज ना प्रवचन नो आनंद माने होतो हुआ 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 है यह बड़ी कठना है कि रामकश परमांस तुम में लेगा है कि यहां अब तक बाहरी कोई वुस्ति ना है कि तो लोग मेरे इसले आते हैं लोग प्रचार करते हैं स्वामी जुमाराद को पद्मभूशन मिला और ह liberté गीता कहते हैं कि घबसे राम्क आ आप हो गया राम के शारापन खंधाय करें भ़यो भूवन भूशन तरहां से रह दिज़्मय में क्ज़े प्रवध कैसे परणत्छ पन्होंस ओए। तो अब भून भूषण को कोई तर्म भूषण बना दे तो वो कोई डिगरेट हुआ वो कोड़ा नहीं लेकिन अब संसर माननता है ऐसी बदल गया मुझे भी PhD मिला है जब मुझे तर्म भूषण मिल गया हमारे यहां के जो राजपाल उन्होंने का राजभवन से भी आपका स और संस्कित विश्विद्याले को वर से बिद्या वाचसपती और PhD की हमें भी मान पत्र दिया अब सब्सक्राइब पचासी वर्ष के आउँ में आपके जोंको PhD दें को नोगरे तो मिलेगी नियुक्त उसके तो एजी रेटार्मेंट की होगे तो फिर भी मैंने उनका सम्मा तो हमारी दृष्टी भी भाई हो गई है कि हम आंकर को पहचाने का प्रयत नहीं करता है ना कर पाए तो कुछ चिंता नहीं हमारे यां बहुत अच्छी शिमत भगवत गीता उसको आप यूरिजिस्टल इसकी उप्चर कह सकते हैं क्यों गीता में हिंदू शब्द नहीं आय जो सनातन शब्द आया अचलो यम सनातन और आत्मा के लिए है तो इतना विशाल धर्वन दुनिया में कोई ने